क्या बच्चा लोग, आ गया नोटिफिकेशन? CSIR tweet कर दिया है, पिन ट्वीट। जी हाँ, 2:35 पे 11th of जनवरी को CSIR ने एक ट्वीट किया हुआ है जिसको करीब करीब 2535 लोग अब तक देख चुके हैं, 32 लोगों ने रीट्वीट किया है और 146 लोग लाइक कर चुके हैं। क्या है ये ट्वीट कि दिसंबर 2022 CSIR UGC NET exam will be combined to the June 2023 exam. मैं बहुत पहले से ये चीज़ बोल रहा था कि एक एग्जाम को तो ये मर्ज करेंगे ही करेंगे, है ना, तो वो हो गया। यही आपको बोला जा रहा था, या तो वो फरवरी को जून के साथ मर्ज करे या जून को दिसंबर के साथ, और यही किया कि ये जो है जून के साथ मर्ज किया जाएगा। And it is tentatively scheduled to be held in May June 2023, मतलब मई जून में जो है ये 2023 में होने वाला है in the partnership with NTA। तो CSIR की तरफ से ये ट्वीट आया है कि दिसंबर का जो एग्जाम है वो जो है वो मर्ज हो चुका है 2022 वाला जून के साथ, यानी एक साथ ही एग्जाम होगा। अब इस मर्ज के <clears throat> इन्होंने क्या बोला है कि कंबाइन किया गया है, मर्ज की बात नहीं की, कंबाइन किया गया है। तो दो सवाल यहाँ पे बड़े उठते हैं कि क्या, ठीक है ना, तो दो सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंटली ये आ जाते हैं कि आखिर अगर जो कॉम्बिनेशन या कंबाइन की बात की गई है तो क्या सीट का क्या होने वाला है, what about seat, seat का क्या होने वाला है, ये सवाल है कि सीट का क्या होगा। क्या सीट भी कंबाइंड होगी, सीट भी मर्ज होगा, या क्या होने वाला है ये चीज की नहीं? क्योंकि सवाल ये आता है कि अगर सीट मर्ज नहीं हुआ तो फिर मर्जिंग का फायदा क्या, फिर ये तो फिर एक तरीके से धोखाधड़ी हो गई मे बी, क्योंकि आप सीट अगर कंबाइन नहीं कर रहे हैं तो आप चांसेस यानी कि जो नंबर ऑफ क्वालिफाइड हो सकते थे दो, अगर मैं ऑन एन एवरेज बात करूं दो पर्टिकुलरली केसेस में 2022 दिसंबर में जितने बच्चे थे, मतलब 2022 में जो क्वालिफाई करते दिसंबर में और जून 2023 में, तो कंबाइंड सीट जो है वो बढ़नी चाहिए लॉजिकली अगर ये कंबाइन कर रहे हैं तो। इस पे कई सारे बच्चों ने ट्वीट भी अलग अलग किया हुआ है, है ना। तो <clears throat> वो क्या क्या ट्वीट्स है अगर आप देखोगे, बहुत सारे लोगों ने ट्वीट्स कर रखा है। वो क्या क्या ट्वीट्स हैं उसको हम देख सकते हैं कि सर टू लेट, 2022 में 3 बार एग्जाम होना था, वेरी लेट, बहुत लेट हो रहा है, है ना। ऐसे लोगों के हिसाब से रिप्लाई ये जो है फाइनली होप एक दे रहा है, 3 बार का क्या हुआ सर, और 3 बार का क्या हुआ, 3 बार का क्या हुआ। तब सोचिए कि CSIR ने ये पहले नोटिफाई कर रखा था कि 3 बार 3 बार होने वाला है, है ना। रीट्वीट्स को भी आप देख सकते हो कि इस पे कई लोगों ने रीट्वीट भी किया हुआ है।
फिलहाल के लिए जो है अगर हम इस चर्चा पे बात करें तो प्रॉब्लम यही आएगी इस पूरे कंबाइंड विद 2023 वाले सेशन में। प्रॉब्लम यही है कि अगर आप कंबाइन कर रहे हैं तो सीट को भी कंबाइन करें, है ना। अगर सीट कंबाइन होती है तो शायद ये बेटर होगा। वैसे 3 बार, अब की बार 3 बार वाला कॉन्सेप्ट भी गायब है कि 3 बार होने वाला था, वो क्या, अब तो जून में होगा तो फिर दिसंबर में होगा। सीधा सा लॉजिक समझ में आ रहा है, साइकिल को मर्ज किया गया, ठीक है। सो ये एक अर्जेंट नोटिफिकेशन जो है कि आया हुआ है CSIR के ट्विटर हैंडल पे। सो होप कि आपको ये इन्फॉर्मेशन जो है पहुंच चुकी होगी और आप जो है इस हिसाब से तैयारी करना शुरू कर देंगे। Thank you so much for watching this video. Will see you in the next video. Bye bye.